रचना, कोमल और नीतू तीनों ही पक्की सहेलियां थीं। रचना गरीब घर की लड़की थी, जबकि कोमल और नीतू अमीर घर से थी। तीनों ही स्कूल टाइम से दोस्त थी। जिस स्कूल में नीतू कोमल पढ़ती थी वो बहुत ही महंगा स्कूल था, लेकिन ईडब्ल्यूएस में रचना का नाम आ जाता है, जिस कारण वो भी उनके स्कूल में पढ़ती है और वहीं वो तीनों दोस्त बन जाती हैं। स्कूल खत्म होने के बाद कोमल और नीतू आगे की पढ़ाई के लिए विदेश चली जाती हैं और गरीब रचना अपनी माँ के साथ घर के कामों में हाथ बटाती है। माँ, मेरी वजह से आपको लोगों के घरों में झाड़ू बर्तन करने पड़ते हैं और फिर रात को बैठकर इन शर्ट के धागे काटती हो। बेटी, तेरी ये गरीब माँ मेहनत नहीं करेगी तो तेरी शादी कैसे करेगी? हुँ? बस एक बार तेरा घर बस जाए, फिर चाहे मैं मर जाऊं। ऐसी बात मत करो माँ, पिताजी तो मुझे छोड़कर पहले ही जा चुके हैं और अगर तुम भी चली गई तो मेरा क्या होगा? ऐसे ही समय बीतता है। ज्यादा काम करने की वजह से ममता बीमार पड़ जाती है। फिर घर चलाने के लिए रचना अपनी माँ की जगह काम करने लगती है। कुछ महीने ममता ऐसे ही बिस्तर पर पड़ी रहती है। फिर एक दिन ममता रचना से कहती है, बेटी तू तो मेरी हालत देख ही रही है, मेरी मान तो अब तू शादी कर ले, अपने हाथों से तेरी शादी कर जाऊं, बस यही आखिरी इच्छा है। ठीक है माँ, तुम जिससे कहोगी मैं शादी कर लूंगी। रचना दिखने में सुंदर थी, इसलिए उसकी शादी एक घर में तय हो जाती है।
बहन जी, हमें दहेज में कुछ नहीं चाहिए, लेकिन आप बस हमारे बारातियों का स्वागत अच्छे से कर देना।
ठीक है जी। रचना की शादी पक्की हो जाती है और वो अपनी सहेलियों को फोन करके बताती है, रचना क्या तेरी शादी पक्की हो गई और तू ये बात हमें अब बता रही है, हम कल ही वापस आ रहे हैं। दोनों सहेलियां देश वापस लौट आती हैं और रचना से मिलने आती हैं। अच्छा बता रचना, तू अपनी शादी की शॉपिंग कहाँ से कर रही है? मैं ऊपर से अपनी गरीब किस्मत लिखवा कर लाई हूँ बहन, और हम गरीबों के नसीब में ये lehenga नहीं होता। शादी की तैयारियों में और बारातियों के स्वागत में ही माँ की सारी जमा पूंजी खत्म हो गई, इसलिए मेरी माँ की शादी की साड़ी रखी है, मैं वही पहन लूंगी। ये कहते हुए रचना की आंखों में आंसू आ जाते हैं। कोमल और नीतू उससे मिलने के बाद अपने घर आ रही होती हैं। रचना अपनी शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं है। खुश कैसे होगी रचना, तूने देखा नहीं उसके पास तो अपनी शादी तक का जोड़ा लेने के पैसे नहीं है। अब हम दोनों सहेलियों को मिलकर ही अपनी गरीब सहेली की शादी को खुशियों से भरना होगा। अगले दिन कोमल और नीतू एक बड़े से मॉल जाती हैं, जहां से वो बहुत ही सुंदर ब्राइडल लहंगा, उसकी मैचिंग ज्वेलरी और सैंडल खरीदती हैं। फिर वो lehenga लेकर रचना की शादी वाले दिन उसके पास आती हैं, जहां रचना अपनी माँ की शादी की फटी हुई साड़ी, जिसका रंग भी फीका पड़ चुका था, उसे पहनकर बैठी हुई होती है।
कहाँ रह गई थी तुम दोनों? कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी? ये लो रचना, तुम्हारी दोनों सहेलियों की तरफ से तुम्हारा शादी का जोड़ा। ये तो बहुत महंगा लगता है, तुम्हें मेरे लिए इतना महंगा ब्राइडल लहंगा लाने की क्या जरूरत थी? हमारी सबसे प्यारी सहेली की शादी हो रही है, तो क्या हम उसके लिए इतना भी नहीं कर सकते? हम्म हाँ, आज तो हम तुझे अपने हाथों से सजाएंगे और तुम देखना सभी हमारी सहेली को देखकर हैरान रह जाएंगे। इसके बाद रचना वो ब्राइडल लहंगा पहनती है। वो उस ब्राइडल लहंगे में बेहद खूबसूरत लग रही थी। रचना के प्रति अपनी सहेलियों का प्यार देखकर ममता की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं और वो उन दोनों को ढेर सारी दुआएं देती है। कहते हैं बहनों के बीच में प्यार का अटूट रिश्ता होता है, लेकिन ये कलयुग है और कलयुग में तो प्यार पैसा देखकर ही किया जाता है। ऐसे ही एक गांव में एक गरीब किसान के घर तीन बेटियां पैदा हुई थीं। किसान ने तीनों का नाम रितु, राखी और रीना रखा था। लेकिन तीनों बेटियां जब 18 साल की हो गईं, तब वो किसान और उसकी पत्नी एक एक्सीडेंट में मारे गए। तीनों बेटियां अनाथ हो गईं। अब इस दुनिया में हमारा कोई नहीं है। पिताजी हमारे लिए कितनी मेहनत करते थे, अब हमें कौन खाना खिलाएगा? हम क्या करें? <laughs> तीनों एक दूसरे को पकड़कर रोने लगे। फिर दो दिनों के बाद रितु ने कहा, राखी, रीना, हमें शादी कर लेनी चाहिए, तभी हमें इस गरीबी से मुक्ति मिलेगी। लेकिन हमसे शादी करेगा कौन? हम तो दहेज भी नहीं दे सकते। तो क्या हुआ, आजकल के लड़के लड़की देखते ही फिदा हो जाते हैं। बस अमीर लड़कों को प्यार के जाल में फंसाकर शादी कर लो, बात खत्म। लेकिन रीना को ये बात पसंद नहीं आई। उसने कहा, नहीं नहीं, किसी और के भरोसे क्यों रहना है, हम खुद करेंगे कुछ। तू पागल है क्या रीना? कुछ करने में सालों लग जाएंगे, शादी करने से सब कुछ बना बनाया मिल जाएगा। लेकिन रीना इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी। रितु और राखी अपने लिए लड़के ढूंढने लगे और रीना कॉलेज की पढ़ाई खत्म करने में लग गई। रितु और राखी ने कॉलेज छोड़ दिया। सोशल मीडिया के जरिए वो दोनों दो अमीर लड़कों से मिले, सुहास और आकाश। दोनों एक ही अमीर बाप के बिगड़े हुए बेटे थे। रितु और राखी ने उन दोनों को अपने प्यार के जाल में फंसा लिया और कुछ ही दिनों के अंदर उन लोगों ने शादी भी कर ली। ससुराल जाने के बाद रितु और राखी के होश उड़ गए। अरे यार, कितना बड़ा घर है, कितने सारे फर्नीचर हैं, मैं तो हमेशा से यही सब चाहती थी। दीदी, यहाँ नौकर लोग भी हैं, हमें काम भी नहीं करना पड़ेगा। <laughs> बहुत मजा आएगा यहाँ पर। हम्म, अब पूरी जिंदगी आराम से बीत जाएगी। आपका आइडिया मस्त था दीदी। हाँ मुझे पता है, वो रीना पागल है, अकेले उस गरीब खाने में पड़ी हुई है। रहने दो उसे, पूरी जिंदगी भर वो गरीब ही रहेगी। <laughs> वो दोनों अपने पतियों के साथ खाना खाने बैठ गए। खाने में चिकन, मटन, पनीर सब कुछ था। रितु और राखी ने पेट भरकर खाना खाया। उधर गरीब झोपड़ी में रीना चावल में पानी मिलाकर खा रही थी। घर में वो बिल्कुल अकेली थी। उसकी आंखों से आंसू टपक रहे थे। आज पहली बार मैं इस घर में अकेली हूँ।
पता नहीं वो दोनों अभी क्या कर रहे होंगे। हे भगवान, वो दोनों बस खुश रहे। खाना खाने के बाद वो पढ़ाई करने बैठ गई। अगले दिन वो कॉलेज गई। प्रिंसिपल ने उससे कहा,
रीना, तुमने दो महीने से कॉलेज की फ़ीस नहीं भरी, कब भरोगे पैसे?
माफ़ कर दीजिए सर, मेरे माता पिता का देहांत हो चुका है, इसीलिए नहीं भर पाई।
ये सब बोलकर कोई फ़ायदा नहीं होगा। फ़ीस भरो, नहीं तो निकल जाओ इस कॉलेज से।
प्रिंसिपल ने रीना को धक्के मारकर कॉलेज से निकाल दिया। रीना को बहुत दुख हुआ। हे भगवान, मैं तो पढ़ाई करके अपना करियर बनाना चाहती थी। क्या इस दुनिया में पैसा ही सब कुछ है? रीना काम ढूँढने लगी, लेकिन किसी ने उसे काम नहीं दिया। अगले दिन सुबह रीना जब घर का काम कर रही थी, तब उसके घर के बाहर एक गाड़ी आकर रुकी। गाड़ी में से रितु और राखी बाहर आई। अरे दीदी, आओ आओ, मुझे लगा कि आप लोग इस घर में कभी नहीं आओगे। नहीं नहीं, हमें तो आना ही था। हमें देखना था कि तू किस हालत में है। हाँ हाँ तूने हमारी बात नहीं मानी। हम देख कितनी बड़ी गाड़ी में घूम रहे हैं। अच्छी बात है दीदी, लेकिन मुझे खुद से कुछ करना है। पति के पैसों से ऐश नहीं करनी है। <laughs> तू खुद कुछ नहीं कर पाएगी। वैसे कॉलेज नहीं गई आज? वो कॉलेज की फ़ीस नहीं दे पाई ना, इसीलिए कॉलेज से मुझे निकाल दिया। <laughs> यही होना था। अब कर ले तुझे जो करना है। हम तो पति के पैसों पर ही ऐश करेंगे। <laughs> वो दोनों गाड़ी में बैठकर चले गए। रीना को अपना पेट पालना था, लेकिन उसके पास ज़्यादा पैसे नहीं थे। रीना के पास जितने भी पैसे थे, उन पैसों से रीना ने चावल और राजमा खरीदा और बाज़ार में राजमा चावल बेचने लगी। राजमा चावल खा लो, राजमा चावल राजमा चावल खा लो, स्वादिष्ट राजमा चावल। दो महीने बीत गए। रीना राजमा चावल बेचकर अपना पेट पालने लगी और घर लौटकर पढ़ाई करती रही। एक दिन रीना शाम को घर आई और पढ़ाई करने बैठ गई, तभी बिजली चली गई। पूरे घर में अंधेरा छा गया। अरे, आसपास के घरों में तो बिजली है, यहाँ बिजली क्यों चली गई? तभी रीना को याद आया कि दो महीने से बिजली का बिल भी नहीं भर पाई है वो। लेकिन रीना को पढ़ाई करनी थी। घर में एक मोमबत्ती तक नहीं थी। अंधेरे में पढ़ाई कैसे करूँ? पढ़ाई नहीं करूँगी तो मुझे नौकरी भी नहीं मिलेगी। बहुत सोचने के बाद रीना को दुर्गा माँ की याद आई। गाँव में दुर्गा माँ का एक मंदिर था। मंदिर तो छोटा सा था, लेकिन मंदिर में हमेशा एक बल्ब जलता रहता था। रीना किताबें लेकर मंदिर चली गई। दुर्गा माँ की मूर्ति के सामने बैठकर बल्ब की रोशनी में वो पढ़ाई करने लगी और पढ़ाई करते करते रीना वहीं सो गई। सुबह उसकी नींद खुली तो उसने देखा मंदिर का पुजारी वहाँ बैठकर पूजा कर रहे हैं। पुजारी जी, आप आप कब आए?
थोड़ी देर पहले आया हूँ बेटी, तुम सो रही थी, इसीलिए मैंने तुम्हें नहीं जगाया। लेकिन तुम यहाँ किताबें लेकर पढ़ाई क्यों कर रही हो बेटी?
रीना ने उनसे सब कुछ कहा। पुजारी ने सब कुछ सुना और रीना से कहा।
ठीक है बेटी, अब से तुम मंदिर में ही रहकर पढ़ सकती हो। यहाँ मैं तुम्हारे पढ़ने और खाने का इंतज़ाम कर दूँगा। तुम बस पढ़ाई करो और दुर्गा माँ को मन ही मन बुलाओ। दुर्गा माँ तुम्हें निराश नहीं करेंगी।
रीना घर छोड़कर मंदिर में ही रहने लगी। उसने राजमा चावल बेचना छोड़ दिया और अपना पूरा वक्त पढ़ाई पर देने लगी। उधर उसकी दोनों बहनें ऐशो आराम से ज़िंदगी बिता रही थी। उन्हें किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन एक दिन रितु के साथ सुहास का किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया। आकाश ने सुहास से कहा,
भैया, रितु और राखी के चोचले दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। हाँ वही तो देख रहा हूँ, कुछ करना पड़ेगा। इन दोनों को हमारी ज़िंदगी से निकाल देते हैं। हमें तो कोई भी लड़की मिल जाएगी। तूने ठीक कहा आकाश, अब रितु से मन उठ गया मेरा। मुझे भी अब राखी पसंद नहीं आ रही है।
रितु और राखी को आइडिया भी नहीं था कि उन लोगों के साथ क्या होने वाला है। उसी दिन रीना का इंटरव्यू था। उसने दुर्गा माँ के सामने हाथ जोड़कर कहा, हे दुर्गा माँ, मेरे पास कॉलेज की डिग्री नहीं है। बस मुझे किसी भी तरह ये नौकरी मिल जाए, फिर मैं धूमधाम से आपकी पूजा करूँगी। रीना इंटरव्यू में गई। कंपनी के मालिक ने पूछा,
तुम्हारे पास तो कॉलेज की डिग्री नहीं है। तुमने कॉलेज खत्म ही नहीं किया। तुम्हें हम ये नौकरी क्यों दे भाई?
सर, मैं गरीबी की वजह से कॉलेज खत्म नहीं कर पाई, लेकिन बड़ी मेहनत से पढ़ाई पूरी की है। आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ लीजिए। कंपनी के मालिक ने प्रश्न पूछा और रीना ने सभी का सही उत्तर दिया। उसे नौकरी मिल गई। उसकी आँखों से खुशी के आँसू टपकने लगे। उसने अपने दम पर गरीबी से मुक्ति पा ली। उधर सुहास और आकाश ने दो नई लड़कियों से शादी कर ली और उन्हें घर ले आए। रितु और राखी चौंक गए। सुहास और आकाश ने उन दोनों को घर से निकाल दिया। रितु और राखी रातों रात फिर से गरीब हो गए। वो दोनों रोते हुए अपने पुराने घर में लौट आए और देखा रीना पुराना घर तोड़कर नया घर बना रही है। अरे दीदी, आप दोनों, क्या बात है? तुझे नौकरी मिल गई बहन। हाँ तो सही कहती थी बहन, खुद के दम पर ही अमीर होना चाहिए। हम गलत थे। कोई बात नहीं दीदी, अब हम तीनों एक साथ रहेंगे। आप दोनों पढ़ाई शुरू कर दीजिए, बाकी मैं देख लूँगी। तीनों एक साथ रहने लगे। रितु और राखी पढ़ाई करने लगी और उन दोनों को भी नौकरी मिल गई। तीनों ने मिलकर बड़े धूमधाम से दुर्गा माँ की पूजा की और इस तरह तीनों बहनें अमीर हो गईं।